हम लोगों ने इन सम और और यह तीन भी कम्लीट कर लिया हैं अब हम लोग स्टार्ट करेंगे कंटेंग कीवर्ड को इसका मिलिंग क्या होगा वी सबसेट ऑफ एट एट इसका मिलिंग क्या होगा एक छोटे सी बात हमें और याद रखती हैं कि जो डिवीजन ऑपरेटर है उसको हम लोग कंटेंग्स सेट ऑपरेशन से स्केल में इंप्लिमेंट कर रहे हैं मतलब डिवाइड या डिवीजन नाम का कोई कीवर्ड आपको स्केल में मिलेगा अगर आपको डिवीजन ऑपरेटर चलाना ही है तो उसके लिए हमारे पास कंटेंग्स सेट ऑपरेशन इवन है एक क्वेरी करते हैं उससे आपको एक्जेक्टी क्लियर हो जाएगा कि हम काम कैसी कहेंगे जैसे हमें लिखा स्लेक्ट एस नेम फ्रॉम सप्लायर एस वेर सिलेक्ट टाइटल फ्रॉम बुक भी इस सब्सक्राइब एक पर चाहिए पर चाहिए यहां पर मैं आपको एक और वह और सिखाऊंगा नेस्टिंग का यह भी बहुत important concept है जो हमें clear होना चाहिए nesting in the sense यहां पर हम कैसे कर रहे हैं जैसे देखो select s name from supplier s आप ऐसे चोटो supplier table से मैंने पहला टपल पिक किया और उसका s name मैंने blindly उठा लिया मैंने पहला टपल लिया और उसका s name पिक कर लिया अब मैं क्या कह रहा हूं where select title from book b supplier s1 where b.bid s1.bid and s1.sname is equal to s.sname पहले सिर्फ इतनी बात करो इसका मतलब क्या होगा book or supplier का हमने आपस में join करवा लिया है जोइन करवाने के बाद इसकी बात आप मैं करता हूं इसका meaning क्या है s1.sname is equal to s.sname that is exactly what is known as nest egg यह nesting है याग रखना जो यहाँ पर s name लिखा है वही s name मैं उठापर यहाँ लिख दिया है यह होगा न दिसका supplier s था तो s.sname हम नहीं लिख दिया that is the basic meaning of nesting only मतलब sub query के अंदर जो external जो actual query थी उसका you can say name हम नहीं यहाँ लिख लिख लिया that is nesting तो अब हम क्या करेंगे अब आप इस बात को समझो जैसे हमने पहला supplier के name पिक किया पहले supplier का name से आ गया x अब हम क्या करें बस आप ऐसे समझो मैंने इसको replace कर दिया है x से अब आप visualize करो इस पूरी query को यह पूरी query आपको क्या देगी select title from book b supplier s1 where b.bid s1.bid and s1.sn is equal to x यह तो बहुत simple query है x नाम के supplier के पूरी title की list निकाल दो that is very very simple अब उसकी title की list निकाल के आप क्या कह रहे है contain करें इस चीज को यह चीज क्या है कि तो बहुत simple बॉर यूजर बुक तो पहले इतनी बात करो यह यह क्या कि हमने बॉर यूजर बुक का आपस में join करवा दिया join करवाने के बाद name हम क्या ले रहे है abc और उसके title निकाल रहे है मतलब abc नाम के user को या borrower को जितने भी title में ले आप उसकी list निकालो तो एक्स नाम के supplier के मैंने title की list निकाली होगी से title में जितने भी आया होंगे से DBMS आ गया OS आ गया TOC आ गया networking आ गया और say you can say digital आ गया यह सब title उसके आ गया और इसके जब मैंने title निकाले तो उसमें निकले DBMS OS और TOC तो बस अब हमें क्या दिखने है क्या यह title की list इसको contain कर रही है yes तो हम की supplier name X को बाहर अग्पूट में लेंगे next जैसे फिर next couple मैं pick करूंगा next couple का भी blind name ने supplier name जो भी होगा उसको मैंने pick कर लिया से उसका नाम निकला वाई तो अब हम क्या कर रहे है select title from book be supplier as one where this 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 and यहां पर हम क्या बोल देंगे वाई तो बस बिल्कुँ सेम प्यारी तो वाई के टाइटल की list इसके टाइटल की list को contain कर रही है कर रही होगी तो वाई का नाम भीया जाएगा and so on किस किस सप्लायर में दे रखे हैं उन सारे सप्लायर का नाम भार आएगा and that is nothing but exactly division एक और को यह देखते हैं select s name from supplier s where select bid from supplier s1 where s1 dot s name is equal to s dot s name contains select bid from borrow, user where borrow.card number is equal to user.card number and user.name is equal to abc वही बात है पहले हमने पहले supply table लिये उसमें से पहला name मैंने blindly pick कर लिये जो भी नाम होगा से name is x मैंने x name ले लिया और क्या है कहरे है select bid from supplier s1 where s1 dot s name is equal to s dot s name s क्या था यह था मतलब उपर वाली query में था तो what does this mean? यह हो गई हमारी nesting याद कर लो अच्छे से यह बात आपके mind में होनी चाहिए जो भी हम अच्छो जो query लिख रहे हैं उसमें जो भी हमने table लिखी table को नाम जो भी naming किया था अगर वही चीज हम यहाँ लिख देंगे ना वही name हम जैसे यहाँ पर S था यहाँ पर भी हमने S लिख दिया that is nesting okay तो जो भी हमने supplier name पिक किया X बस आपको उसको comfortably इस चीज को replace कर दो X से तो query को इतनी query को आप तुमारा से पढ़िए यह query आपको क्या देगी select bid from supplier S1 where S1.S name is equal to X बहुत simple मतलब जो भी supplier name X है ना उसके सारी book ID की list आपके पास ready हो जाएगी book ID की list बनगे say B101, B102, B110 और B120 यह हमारे पास list आ गई है अच्छा उसके बाद क्या कहला है contain select bid from borrow, user where borrow.card number is equal to user.card number and user.name is equal to ABC फिक रादराम खाली name भी लिख सकते थे फोटे सी बात है हम यहां पे खाली bid की लिख पा रहे है क्योंकि borrow user में देखो borrow user में bid से एक ही table में है that's why हम यह काम कर पा रहे है अच्छा, card number मैं खाली लिख सकता था मैं को borrow.card number user.card number लिखना पड़ा क्यों क्योंकि card number दोनों tables के अंदर था और name क्योंकि इस एक ही table के अंदर है तो हम लोग यहां से user part comfortably हटा सकते हैं वही बात qualifier हम qualifier राम से हटा सकते हैं हम comfortably लिख सकते थे and name is equal to ABC आप देखे अब हम यहां पर select BID from borrow comma user तो यह इतना part बताओ यह हो गया दोनों tables का join join करवाने के पाद name कहा रहें ABC और उसकी book ID मतलब जो ABC user है उसको इतने भी books issue है उसकी book ID निकालो book ID की list मेरे पास आगी से B101 और B102 वालो उसने सिर्फ किताबे शुपरा रखी है अब मैं जार कहा रहा हूं मतलब यह list इस list को contain करें क्योंकि X के जो list थी उसमें यह चारों books थी और जो ABC नाम को जो था उसके पास यह दो books थी और यह list इसको contain कर रही है मतलब यह book ID की list है that contain this list of book ID hence we will get the name X in our final output कोई और supplier का नाम आ सकता है बिलकुर नहीं आ सकता क्यों क्योंकि book ID हमारे पास primary की है book ID primary की मतलब repeat नहीं होगी repeat नहीं होगी तो B101 और 102 यह दोनों hooks से एक ही supplier नहीं दे होगी और कोई supplier मेरे पास आने सकता पर ऐसा भी हो सकता था एक भी output ना आता कैसे B101 तो suppose और X नाम के supplier नहीं दी होती और B102 किसी और supplier नहीं दी होती तो अगर यह X ने दिया यह Y ने दिया तो फिर दोनों तो अभी से हमार पास नहीं आ पाएंगे क्योंकि तब आप पहले X name के supplier की list निकालोगे वह भी इसको contain नहीं करेगी क्योंकि B102 नहीं आएगा and so I think आप अपने संद्पार्योग में क्या करना चाहरा हूं यहाँ पे at most एक supplier का नाम आएगा लेकिन previous query जो हमने भी की थी उसमें multiple supplier आ सकते थे यहाँ पे हम टाइटल के तो जा रहे थे यहाँ पे हम लोग book ID के तो जा रहे है इस सारी बाते मैं आपके साथ relational algebra में भी की थी बड़ स्टिल में लगा तो मैं इसको repeat करा है और बहुत important है इसको please mind में रखना gate में काफी questions आते हैं Nesting का concept एक तब नया था जो हमने भी सीखा है याद क्या रखना है जो भी हमने rename करी होगी actual query के अंदर क्या वो सब query में भी आ रही है अगर वही rename में यहाँ पर हमने से S था तो वही S हमारे पास यहाँ भी आ रहा है समझे देना nesting है और वहाँ पर जो भी आप name भी करेंगे यहाँ पर मतलब उसको put करके query को राम से जोल करते है This is one of the simplest way जिससे मैं आपको explain किया तो finally answer क्या दे रही है find name of that supplier who has supplied all the books issued to ABC previous query क्या थी find name of all those suppliers who have supplied all the books of same title as issued to ABC वहाँ पर मैंने all the suppliers word के उसके था कि भी बहुत सारे suppliers आ सकते है यहाँ पर मैं क्या कहता हूँ find name of that supplier मतलब सिर एक ही आएगा आया तो क्या पता वो भी ना थी तो क्या है e query find name of that supplier who has supplied all the books issued to ABC थी next query select card number from borrow B where select title from borrow B1 book B2 where B1 dot BID B is equal to B2 dot BID and B1 dot card number is equal to B dot card number contains select title from book where title is equal to DBMS I think आपको देखती नहीं रारी रोफी just आपके concept tier करने के लिए nestings related तो पहले book पहचानों nesting कहा हुए nesting यह रखी क्यों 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 borrow B लिया था नहीं तो वही भी हमारे पास यहां रख है that means nesting तो पहले उसे देखो select card number from borrow B book B2 where B1.bid is equal to B2.bid that means what borrow और book का मैंने join करवा दिया join करवाने के बाद मैं क्या कह रहा हूँ B1.card number is equal to B.card number B.card number को मैं प्रेश का सकता हूँ C101 बहुत simple क्यारी होगी card number देखो C101 उसके title निकाला मतलब इतने भी title card C101 प्रेशन है उन सब की list निकाला list निकाला इसे आ गया DBMS OS TOC Network यह list आ गया और नीचे वाली का रही है select title from book where title is equal to DBMS तो यह तो समझने भी हार होगा यह तो जबरदस्ती है और कुछ नहीं है यहां से तो खाली DBMS ही बाहर आएगा तो हम क्या कहरें क्या यह list DBMS को contain कर रही है कर रही होगी तो card number बाहरा देगा find all those card numbers on which DBMS book is issued मतलब जिस जिनोंने भी DBMS title के किताब इस्यों करवाई है वो सारे card number हमारे पाहरा देएंगे बहुत अलगलग तरीकों सिर्फ बहुत simple way से में query को solve कर सकता था बट मैंने जबरदस्ती contains आपको दिखाया है ताकि आपको थोड़ा सा अंधाजा होगे कि contains में हमें काम कैसे करना होता है उसकी list निकालो और नीचे वाली की list निकालो देखो क्या उपर वाली list नीचे वाली list को contain करती है अगर contain करती होगी तो जो भी हमने select में लिखाऊगा वो जिस बहारा देए एक छोटे सी बात में और बरहता हूँ शायद आपको confusion आ सकती है कल को यहान पे जो लिस्ट निकाल cos निकाल रहो तो यहां पर जल्थ ही निकालम करती है यहां पे बडी निकालना ही कोसिश कोर को. पर की थानकना कर यहां title यहां पे भी आपको title ही रखना पर